आज से हम update के काम का सुरुगात करेंगे जिसमें हम student को update करेंगे तो update का काम जिस तरह से आप application बनाते हैं जिस pattern में design pattern जैसा रहता है अब यस इसरीके से ही हम करते हैं तो मैं सबसे पहले ID student form पे आऊँगा, यहां पे दो variable बनाऊँगा, सबसे last में आऊँगा, और public boolean is update public int id, यह student id होगा, अब हमें क्या करनी है, int id, boolean is update करनी है, और इसके बाद, इसके बाद क्या करनी है, this dot id equal to id, this dot is update equal to is update, a is update यह वाला है, और a is update यह वाला है, अब आप देखो, कुछ errors आपको नचराएंगे, वो error क्या है, यहाँ पर, यहाँ पर कर देते हैं 0, student id 0, तो और यहाँ पर पूछा जा रहा है हमसे कि यह update के लिए खुलेगा कि नहीं, तो हम कर देंगे false, यह update के लिए नहीं खुलेगा, चलिए, अब हम आते हैं manage student में, इसको मैंने copy किया, और listener में आते हैं, listener में error आ रहे हैं, इसको हमें fix करनी चाहिए, यहाँ early student के जिगह पर हमें यह call करना चाहिए, इस update में हमने false pass कर दिया, टाकि हमें पता चल सके कि update के लिए open नहीं हुआ है form, चलिए, अब फिर हमें क्या करना है, इस update, right click, और run करते हैं हम program, right click करता हूँ, यहाँ पर update student लिखा हुआ है, तो मैं आऊँगा student listener में, और यहाँ पर code लिखांगा कुछ और भी, update, यहाँ पर आऊँगा ऐसे, और यहाँ पर pass कर दिया कर दूँगा true, true का मतलब क्या, true का मतलब यह, कि यह form अभी जो open हुआ है, वो update के लिए हुआ है, update करने के लिए हमने form open किया record हो रहे न, तो यह है, अब मैं क्या करूँगा, manage student में right click, run करूँगा इसको, right click, update पर क्लिक करूँगा, कुछ ना हुगा, मज़ा नहीं आ रहा है, इस पर क्लिक करूँगा, यह खुल रहा है, एक मिनट, यहाँ पर क्लिक है तो add new student आ रहा है, update पर क्लिक करेंगे तो update student भी title में आना चाहिए लेकिन यहाँ पर कुई काम नहीं हुगा, इसको मैं क्या करूँगा, ऐसे copy, update student मैंने action perform किया है कि नहीं जरा check कर लो, एक मिनट, यहाँ पर मैंने action को add नहीं किया है, तो यहाँ पर update student भी करना पड़ेगा मेरे को, update student, अब मैं run करता हूँ program, यह देख लीजे आप, right click update पर क्लिक किया मैं open हो गया और यहाँ है add new, तो मैं इसको खतम करूँगा, यहाँ पर, sorry, मुझे add student में आना चाहिए, और constructor में, यह देख लो आप, यहाँ पर super dot में लिखा हुआ है इस तरह से title, हमें क्या करनी है, अब आप कहोगे कि यहाँ पर जी condition लगा दो यहाँ पर, is update, इस तरह से, और इसको कर दूँ इसके अंदर, लेकिन यह गलत है, यह line पहला line होनी चाहिए, तो इस तरह से हम नहीं लिख वक्ते हैं, मैं पहले जैसा कर देता हूँ, दूसरी line मैं कर सकता हूँ यह, this.settitle, settitle में हमें क्या करनी है, is update, यहाँ पर आता हूँ मैं इस तरह से, यदि यह is update में true आता है तो करो, update, yes student, student else, add any student, इसको यहाँ पर हम paste कर देते हैं, super को गयब कर लो, आपको होगे मैंने बदल दिया code, देखिए जब आप industry में काम करोगे, या project होगर कोई बनाओगे, तो हमें अपनी जरूरत के आधार पर, code को frequently आपको बदलना पड़ेगा, उस समय पे हमें title डाइनमिक नहीं चाहिए था, इसलिए हमने condition चाहिए था, इसलिए हमने condition चाहिए, यदि इसमें true आता है, तो update student title होगा, अन्य था, add new student हो जाएगा, समझे रहोगा आप बात, new कर देते हैं, ऐसे, test करके दिखाता हूं, आपको set title से form का title set हो जाएगा, अब देखो, मैं run करता हूं program, इस पर मैंने click किया, add new student आ रहा है, add student, इस पर एक्सम पर फॉर्म सायद मैंने नहीं किया है, right click update student पर क्लिक करता हूं, तो update student आ रहा है, मतलब title हमारा proper work कर रहा है यह देखो आप, update रुकिया तो आ गया, अब हमें क्या करना है, कि जिस student को हम update के लिए click करके कर रहे हैं, वह student का हमें id collect करना है, यह वाला id collect करना है, एक मेन टुक में जाए, इसमें काफी disturbance हो जा रहे हैं, क्या करे हैं, इस white space को gap कर दीजे आप, अब हमें क्या करना है, add student, जि मेनू में action command है, manage student menu dot delete update, manage student, ठेक है, में बहुल गया में कहा था, क्या मुझे आगे करना था, मुझे कुछ याद नहीं आ रहा है, क्या करना था मुझे, मैं run करता हूँ, मैं बहुल जाता हूँ, तब साइद मुझे कुछ याद आ है, class में जैसे भूल जाता हूँ, यहाँ भूल गया साइद, मैं right click यहाँ पे करूँग, अपडेट पे क्लिक कर रहा हूँ, और फिर यहाँ पे आ जा रहा है, कि date, हाँ sorry, अब याद आया मेरे को, यह वाली ID मुझे get करनी है, तो बहुत आसान तरीका है, ID get करने का, आप देखो, मैंने यह student के मैं जाता हूँ, और यहाँ पे, हमें 0 नहीं पास करनी, बलकि student की ID पास करनी है, तो student की ID यहाँ पास करनी है, तो उसके लिए क्या करना है, यहाँ देखो आप, IIT row equal to add student add student student manage student इसके उपर आता हूँ, यह है, मैं add, manage student listener, मैं code कर रहा हूँ, manage student listener के form में जाऊंगा, यही पे मैं आता हूँ, मैं क्या चाहता हूँ, manage student, listener कहाँ पे, listener के पास जाऊंग, यह है listener, मैं क्या चाहता हूँ अब, sorry, मुझे यहाँ पे, manage student form चाहिए, तो manage student form मैंने कहां रखा है, यह वाला है, manage student form, dot, table, dot, get selected row, get selected row आ गया, यहाँ से मैं row ले लोंगा, और फिर मैं क्या करूंगा, int, और फिर, यहाँ पर मैं लिए थे थे हूँ, id equal to, फिर सी वही manage student, manage.table, dot, get value add, column और row मांग रहा है, यहाँ पर हमने row दे दिया, column में दे दिया, dot to string करो यहाँ पर, और true string करने के बाद, integer dot parse int, से हम parsing कर देंगे, integer dot parse, parse, int, spelling side मैं सही हाँ सही लिखा हूँ, और यही id हम parse कर देंगे यहाँ पर, तो student की हमें id यहाँ पर मिल गई, अब हमें क्या करना है, यहाँ पर तो आगी student की id, अब हम इस id को set कर देंगे यहाँ, मैं चाहूं तो आपको, अच्छा मैं दिखाता हूँ आपको id, यहीं पर कॉमा करके, concatenate करता हूँ id, आप देखो भी इसको type में करना क्योंकि, मैं यह हटा दूंगा, सीधा यह phone खुल गया, मुझे manage student चाहिए था तो, देखो, 10 लिखा है न, मैं इसी पर right click करके update करूंगा, तो यहाँ पर 10 आ गया, मैं इस पर right click करके update करूंगा, यहाँ पर सीवेन आ गया, तो मुझे बस काम ऐसा ही करना है, ID आ गई, मैं इसको कर दूंगा, ऐसे delete, यह मैं आपको explain करने के लिए किया था, मुझे इसकी जरूरत नहीं है, यहाँ पर अब ID आ चुकी है, अब हमें क्या करना है, student listener को close कर दिया मैंने, एक काम मैं और करता हूं, वो काम क्या है, manage, manage student listener ही खोलता हूं मैं फिर से, और एक काम और मैं यहाँ पर करूंगा, insert के लिए, manage student, context menu add student यहाँ पर दिया हुआ है, इसमें भी मैं क्या करूंगा, event add करूंगा, जे menu, क्योंकि इसमें मैंने event नहीं add करा है, साइध हम नहीं add करा है, तो इसमें भी मैं event add कर दूंगा, ताकि मेरा काम करे, अब इसको add करने से क्या होगा, आप देखो जड़ा, होगा कुछ नहीं, क्या होगा, यहाँ पर right लिख करके हम कर देंगे, add student, तो यह दो open होने लगा, यहाँ से भी क्लिक करेंगे, तो भी open होने लगा, तो यहाँ पर भी add student लिखा है, यहाँ पर भी add student लिखा है, इसलिए हमको इसके लिए अलग से code नहीं लिखना पड़ा, हमने जो यहाँ पर case लिखा था, इसी case से काम चल जा रहा है, अलग से नहीं लिखना पड़ा code, चलिए करम update के लिए code लिखेंगे, इसको मैं बंद कर दूंगा, मैं as student रहेगा, add student listener पर हम जाएंगे, और हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो constructor call हो रहा है, मैं क्या करूंगा यहाँ पर, check करूंगा, if, if मैंने लिखा, if, student.is update, यदि update के लिए open हुआ है, तो क्या करो, data get करो कहां से, तो database से data get करो, हमें यही करना है, यहाँ पर, load data into database, database database, मैंने कर दिया, यह method call कर दिया, अब इसको मैं, create कर सकता हूं यही से, लेकिन मैं ऐसे copy करता हूं, manually बना देता हूं, private, void, इस तरह से, lowi हो गया, यही पर मैंने बना दिया, यह सारे को, इन सभी method को मैं, fold कर देता हूं, यहाँ पर click करके fold हो गया, इसको भी मैं fold कर देता हूं, अब हमें database से data, get करनी है, अब update के case में, अब यहाँ पर मैं क्या करूंगा, student, bean dot, student, student equal to new, student dao, student dao dot, get student by id, इसको d कर देते हैं, और यहाँ भी लिख देते हैं, add student form dot id, क्योंकि इसी student form के अंदर यहाँ पर id पढ़ा हूआ है student का, semicolon, इसको मैं copy मारूंगा और चला जाओंगा, control दबा की इसके अंदर, और इसको मैं fold करूंगा ऐसे, इसको भी fold करूंगा ऐसे, इसको भी fold करूंगा, और बस last में मैं क्या करूंगा, code लिखूंगा, public return type मैं student bean दे दूंगा, और यहाँ पर ऐसे, सारा code मैं यहाँ लिख दूंगा, connection उठा लूंगा इधर से, इस तरह से, उठा लिया मैंने connection, और अब, prepare statement, prepare statement, prepare statement, यहाँ पर SQL का query मुझे लिखना है, मैं generate करना ज्यादा पसंद करता हूं, पसंद मैं क्या करता हूं ज्यादा पर, यहाँ पर समय बचाने के कारण में generate कर लेता हूं, पर आप लोग type कर लिया करो, मैं क्या करूंगा यहाँ पर student का एक object create करता हूं, mean equal to new student bin, जा भई, नहीं नहीं, नल पास करता हूं इसमें अभी मैं, ऐसे, और नीचे आऊंगा और return bin, bin को मैंने return कर दिया है, यहाँ पर मैंने save variable बना जाए है, अब मैं आऊंगा इधर नीचे, यहाँ पर मैं query लिख देता हूं, फिर मैं आता हूं आपके सामने, यह देख लो आप, यह मैंने query यहाँ पर लिख दिया है, सीधा सीधा मैं यहाँ आके कर दूँगा control V, यहाँ पर कर दूँगा enter, यहाँ पर भी आके कर दूँगा enter, यहाँ पर भी आके enter है कर देता हूं, अब एक स्क्रीन में दिखाई देने लगा है, तो यही query मैंने लिखा है यहाँ पर, अब यह जो back tick का sign है चाहें तो हटा दें आप, मैं यह छोड़ दे रहा हूं नहीं हटा रहा हूं, अब यहाँ पर id भी तो हमें चाहिए, यहाँ पर मैं int, कर दूंगा id, और यहाँ पर मैं क्या करूंगा, ps.setInt, तो यहाँ parameter क्या कर देंगे हम, one id में कर देंगे id, हो गया, फिर ps.set, execute, ps.exe execute, execute, resultset हमें return करता है, execute query हमें fire कर देना चाहिए, जो हमें resultset return करता है, resultset.rs, इस तरह से, अब मैं क्या करूंगा, if का condition लगाऊंगा, यदि rs.next में true आता है, मतलब database में data है, तो ही हमारा record pointer आगे जाएगा, next की उर जाएगा, और जैसे ही यहाँ पर next true return करेगा, तो हम आ जाएंगे if के अंदर, और if के अंदर आने के बाद हम क्या करेंगे, rs.gate string, gate string में मैं pass कर दूँगा name, और यह father name पास कर दूँगा, मैं copy करके यहाँ, और यहाँ पर मैं क्या कर दूँगा, father name हो गया, यहाँ पर मैं कर दूँगा, mother name हो गया, और यह mother name वो copy करके paste कर दूँगा यहाँ पर, इसको ले लाया मैं नीचे, gender को यहाँ पर करूँगा paste, और यहाँ पर कर दूँगा gender, email आ जाता है, तो copy करूँगा paste नीचे, यहाँ पर कर दूँगा email, और यहाँ पर email, email के बाद दूदू फोड़ नंबर है, तो यहाँ पर email, और यहाँ पर email, email, इसको भी email, टू कर देंगे, तू, एक टू हो गया, फिर, कॉपी करूंगे इसको, कॉपी यहाँ पे, और यहाँ पे, दी, स्वारी, डी ओ ए, डेट और वर्थ, गेट यहाँ पे कर देंगे, डेट, और इसको हम क्या कर देंगे, डेट वर्थ, डेट वर्थ, यहाँ पे डेट वर्थ, नीचे आएंगे, फिर से, डेट वर्थ, गेट के टेग्री है, तो केटेग्री भी हमने इस्ट्रिंग के फॉर्म में ही इस्टोर किया है, तो केटेग्री को यहाँ से कर देंगे, हम आएसे, केटेग्री हो गया, केटेग्री के बाद क्या है, इस्टेट, यहाँ पे इस्टेट कर देंगे, इस्टेट, डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट, आप सोच रहे होंगे, मैं कंट्रोल स्पेस मार के कहें नहीं ला रहा हूँ, टाइप कर रहा हूँ, आटो कम्लेट, डिस्ट्रिक्ट के बाद है, एड्रेस, तो यहाँ पर मैं कर दिया, एड्रेस, यहाँ, एड्रेस, कॉर्स आईडी आता है, इसके बाद, तो यहाँ पर हम कर देंगे, कॉर्स आईडी यह वाला, गेट इंट, और यहाँ पर सेट, आईडी, कॉर्स आईडी होगा, कॉर्स में हमने सिधा कॉर्स ले रखाया, कॉर्स आईडी ने लिया है, तो इसके लिए हमें क्या करनी चाहिए, कॉर्स आईडी पास कर देता हूँ, यहाँ से, यह देखो, कॉर्स आईडी में पास कर दूँगा, मैं कॉर्स आईडी बाकी को छोड़ दूँगा, कॉर्स आईडी के बेसेस पर ले लेनी चाहिए, लेकिन मैं नहीं ले रहा हूँ अभी, मैं आगे कुछ आपको दिखाऊंगा, समझाऊंगा, गेट, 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 और आईडी के ज़िए पर 0.0, नल है तो नल ही छोड़ दो, एप कर देते हैं, ताकि फ्लॉटिंग वैल्यू को एक्सिप्ट करें, उसके बाद आखरी में आ जाता है फोटो, बीन.जेट, फोटो, और फिर यहाँ पिर, आर, आरेस, डॉर्ट, गेट, गेट, बाइनरी इस्ट्रीम, और इसमें क्या करेंगे हम, फोटो, फोटो कर देंगे हम, और फिर, रिटर्न, बीन, रिटर्न कर दोंगा, हमें सीधा, बीन, तो हमारा काम हो चुका है, अब यहाँ से हमने डेटा उठा लिया, और इस स्टूडेंट, हमने कॉल यहाँ से करी दिया है, और यह मेथड जो है, इस्टूडेंट बीन डेटर्न कर देगा, यहाँ पे, अब हमें क्या करना है, बश्ट डेटा, डेटा बेस कंट्रोल में डेट करना है, इस्टूडेंट. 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 नेमटेश्ट फिल्ड और से टेक्स्ट, से टेक्स्ट में क्या करना है, हमें इसको कट करेंगे, और यहाँ पे डाल देंगे, ऐसे हो गया, मैं चलिए, मैंनेज स्टूडेंट में आता हूँ, और इसको रन करता हूँ. राइट क्लिक अपडेट में क्लिक करता हूँ, यहाँ पे रामचर रन आ गया है, नेम, यहाँ पे नेम फिल हो जुगा है, सारा हम इसी तरह से फिल कर देंगे, नेम होगरा, पर मैं इस वक्त नहीं फिल कर रहा, इसको अगले दिन में फिल करूँगा, चलिए मिलते हैं अगले वडियों में,